अपने वर्क कमिटमेंट की वजह से Shehnaaz Gill Arti सिंह की शादी में मौजूद नहीं थी, लेकिन यहाँ पर बिग बॉस 13 के कई सितारे नजर आए। यहाँ पर इसे बिग बॉस 13 का रीयूनियन भी कहा जा रहा था, लेकिन इस रीयूनियन में Shehnaaz Gill मौजूद नहीं थी, ये तो सभी जानते हैं। मधुरिमा तुली भी यहाँ पर नजर नहीं आई, लेकिन मधुरिमा तुली ने अपने इंटरव्यू में अब कुछ खास बातें कही हैं, कुछ खास खुलासे किए हैं जो आप तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है। फुल अपडेट, फुल वीडियो हम आपके साथ शेयर करेंगे अपनी इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Shehnaaz Gill काम के प्रति बहुत डेडिकेटेड रहती हैं, कई बार तो वो अपनी हेल्थ तक को इग्नोर कर देती हैं और लगातार काम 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 करती रहती हैं। और कई बार उन्होंने अपने इंटरव्यू में कहा भी है कि वो बीते दो से तीन दिन से सोई नहीं है क्योंकि उन्हें लगातार काम करना था, अपने वर्क कमिटमेंट पूरे करने थे। तो Shehnaaz Gill ऐसी हैं भाई। और अभी Arti सिंह की शादी थी तब भी Shehnaaz मुंबई में नहीं थी, वो बाहर थी और वो शूट के सिलसिले में बाहर थी, उत्तराखंड में Shehnaaz थी। लेकिन उन्होंने Arti से वीडियो कॉल किया, उनके कई पिक्चर्स को लाइक किए और अब तो ये दोनों एक दूसरे को फॉलो भी करते हैं। ये सारी बातें तो सामने आ ही चुकी हैं, हमने बीते कुछ दिनों में ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर की हैं, वीडियोज़ मौजूद हैं हमारे चैनल पर। लेकिन इसी बीच कुछ खबरें ऐसी आ रही हैं जो फैंस को जानना कहीं ना कहीं ज़रूरी है। देखिए, बिग बॉस 13 के कई सारे सेलिब्रिटी मौजूद थे Arti की शादी में और इसे और इसे बिग बॉस 13 की रीयूनियन कहा जा रहा है। लेकिन ऐसे में ना सभी की नजरें ढूंढ रही थी Shehnaaz Gill को। Shehnaaz Gill के अलावा यहाँ पर मधुरिमा तुली भी नजर नहीं आई। मधुरिमा तुली को आप सभी जानते हैं, बिग बॉस 13 की कंटेस्टेंट रही हैं और Shehnaaz के साथ कई बार उनका बहुत अच्छा बॉन्ड भी नजर आया, दोनों एक दूसरे के साथ बातें करते नजर आए हैं। और मधुरिमा तुली ने ना हमेशा ही बहुत प्यार से बातें की है Shehnaaz से, कहीं ना कहीं उन्हें समझने की भी कोशिश की है, ये हम सब ने देखा है। तो यहाँ पर मधुरिमा तुली का एक इंटरव्यू सामने आया है जिसमें उन्होंने कई सारी बातें Shehnaaz पर भी की हैं, क्योंकि उनसे सवाल भी पूछा गया। सबसे पहले शुरुआत करते हैं पहले सवाल से। यहाँ पर पूछा गया मधुरिमा से कि Shehnaaz Gill ने जो इतना कुछ पा लिया है, क्या वो उनका हार्ड वर्क है या फिर लक के भरोसे चल रही है या फिर यूं ही पा लिया है? भाई पूछने वाले की भी दाद देनी पड़ेगी, ये भी कोई सवाल है। क्या लक के भरोसे कोई इतनी ऊंचाई तक पहुंच सकता है? क्या बिना हार्ड वर्क के कोई इतनी ऊंचाई, इतने मकाम तक पहुंच सकता है? क्या सिर्फ यूं ही Shehnaaz Gill इस मकाम तक पहुंच गई? भाई ये क्या सवाल हुआ। हार्ड वर्क के साथ ये माना कि लक की भी जरूरत है, लेकिन हाँ यूं ही कोई इस मकाम तक नहीं पहुंच जाता। सबसे पहले तो ये सवाल ही गलत है। लेकिन मधुरिमा तुली ने भी यहाँ जो जवाब दिया बहुत अच्छा जवाब दिया। उनका ये कहना था कि हार्ड वर्क की वजह से ही Shehnaaz Gill यहाँ पर पहुंची हैं और उन्होंने बिग बॉस 13 के भी कई खुलासे किए।
उनका ये कहना है कि बिग बॉस 13 में Shehnaaz ने बहुत अच्छा गेम खेला और सबके साथ जो उनका व्यवहार था ना वो बहुत ही अच्छा था और आज भी Shehnaaz गिल का जो व्यवहार होता है सबके साथ वो बहुत अच्छा होता है। तो अपने व्यवहार की वजह से, लक की वजह से और डेफिनेटली अपने हार्ड वर्क की वजह से ही Shehnaaz गिल आज इस ऊंचाई तक पहुंची हैं, इस मकाम तक पहुंची हैं। तो भाई देखिए लोग किस किस तरह के सवाल करते हैं कि Shehnaaz गिल को ये मकाम बस यूं ही मिल गया। नहीं भाई, इसके पीछे कड़ी मेहनत और लगन है Shehnaaz गिल की। अगर आप देखेंगे तो उनकी पूरी जर्नी को अगर आप देखेंगे जो पंजाब से स्टार्ट हुई थी, बिग बॉस 13 से पहले से स्टार्ट हुई थी, तो आप समझ पाएंगे कि कितना स्ट्रगल है भाई और इस मुस्कान के पीछे कितना ज़्यादा स्ट्रेस भी छुपा हुआ है। तो Shehnaaz गिल तो एक बहुत बड़े मकाम पर पहुंच चुकी हैं। फैंस हमेशा यही चाहते हैं कि वो आगे बढ़ती रहें। और जो मधुरिमा तुली ने अपने इंटरव्यूज में कहा, इस पर आपका क्या है कहना, कमेंट में आकर हमें ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए हर लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। Thank you guys.